लेकिन ये परंपरा रहा है, बस यही हम जानते हैं। मेरा समय भी था, उसके बाद सीपी सिंह भी साहब आए थे, उसके समय भी रहा।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार, जो कहिए सब एक ही है। jharkhand में इन दिनों jharkhand विधानसभा में जुम्मे के दिन जोहर और असर का नमाज अता करने के लिए जो जगह अलॉट किया गया है उसको लेकर विवाद छिड़ा है। बीजेपी कह रही है हमको विवाद इस बात का नहीं है कि क्यों वहाँ पे किया गया। अगर ऐसा किया जाता है तो सेकुलरिज्म वाले जो लोग हैं वो एक आंख में काजल और एक आंख में सुरमा मत लगाएं। सभी धर्मों का है विधानसभा, सभी धर्मों के लिए जगह अलॉट हो, हमें किसी से आपत्ति नहीं है। हमारे साथ इस वक्त आलमगीर साहब हैं, पूर्व में स्पीकर रह चुके हैं jharkhand विधानसभा में, वर्तमान में संसदीय कार्य मंत्री हैं और कांग्रेस के विधायक दल के नेता भी हैं। सर,
अभी जो आपने प्रश्न किया है तो पहले तो स्पीकर साहब से हमको जानकारी लेना होगा, ये कितना जो है आस्था रखने वाले लोग जो है आपने अपने पूजा प्रार्थना करने के लिए आवेदन दिया था और किसका स्वीकृत हुआ और किसका स्वीकृत हुआ, किसको रिजेक्ट किया, पहले जानकारी कर ले फिर जवाब देंगे।
तो सर अभी अगर कहेंगे इस्लाम धर्म मानने वाले को तो वैसे मात्र कुल चार विधायक इंक्लूडिंग आप।
नहीं नहीं, उससे नहीं, जो सवाल के उसका हम जवाब दिए। आपने कहा कि एक आँख में काजल एक आँख में सुरमा, तो हमको तो जानकारी नहीं है, तो इसलिए अब देखेंगे हम वहाँ पर स्पीकर साहब से दरियाफ्त कर ले जो कितने लोग आवेदन दिया और किसका स्वीकृति किया और किसका रिजेक्ट किया, तभी इसके बारे में हम बताएंगे।
नहीं नहीं ये हमने नहीं, बीजेपी कह रही। अच्छा सर, एक बात उठ रही है, जब आप स्पीकर थे तो क्या पहले भी विधानसभा में इस तरीके का जगह था पुराने विधानसभा?
हाँ था।
आप तो बिहार के भी समय में रहे हैं विधायक।
हाँ, बिहार, बिहार में है, बंगाल में है, उड़ीसा में है, आप इंटरनेशनल जो आपका दिल्ली एयरपोर्ट है वहाँ भी है। हमको तो जानकारी
तो मतलब ये कोई नई बात नहीं है, ये परंपरा पुरानी है, उसका आप निर्वहन।
परंपरा था। हाँ, आप रही जो बात बोले उसका जवाब तो हम वहाँ से जानकारी लेकर ही देंगे, लेकिन ये परंपरा रहा है, बस यही हम जानते हैं। मेरा समय भी था, उसके बाद सीपी सिंह भी साहब आए थे, उसके समय भी रहा, भोक्ता जी आए थे, उसके समय भी था, बस इतना हमको जानकारी है।
मतलब नामधारी जी के समय से शुरू हुआ जो अब तक कायम।
अब कहाँ से शुरू हुआ था यह नहीं जानते हैं, लेकिन हमने देखा है कि हमारा समय में था, उसके बाद भी रहा, उसके बाद भी रहा, उसके बाद भी रहा। नहीं, पुराना विधानसभा में लास्ट ईयर भी सेशन जब रघुवर जी के थे सरकार, तब भी हम देखे हुए लोग को वहाँ नमाज पढ़ते थे।
तो बीजेपी अब इसको क्यों मुद्दा बना रही है?
ये तो ये भी बढ़िया से बताएंगे, कोई मुद्दा नहीं है इसलिए मुद्दा खोज रहा है।
सर, आप लोग जब बैठक किए थे विधायक दल का तो उसमें निर्णय किए थे कि हम niyojan niti में संशोधन, ओबीसी को आरक्षण, रोजगार और ज़मीन अलॉटमेंट, ये सब क्या मुद्दा कायम रहेगा कांग्रेस की ओर से सदन में, या फिर बीजेपी और जेएमएम की लड़ाई के बीच में आप किसी एक धड़े में खड़ा रहे?
नहीं, हम लोग तो साफ, हमारे जो प्रभारी आए थे साफ शब्दों में कहा कि सत्ताईस परसेंट आरक्षण के लिए हमने अपने मैनिफेस्टो में दिए थे, सत्ताईस परसेंट आरक्षण हो, और मुझे लगता है कि बहुत जल्द इसका निर्णय लिया जाएगा।
niyojan niti में जो संशोधन की बात हो रही है,
उसके लिए ऑथराइज किया है हमको, और अध्यक्ष जो है वर्तमान अध्यक्ष ऑथराइज किए हैं, हम लोग सीएम से बात करेंगे, उनकी चर्चा होगा, फिर आपको बताएंगे।
रोज़गार का एक मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा। जब जेएमएम के पास जाके पूछिए रोज़गार का तो वो कहती है बीजेपी के पास चले जाइए, बीजेपी के पास जाती है तो वो भेज देती है कांग्रेस के पास। इसी तरह बेरोज़गार भी घूम रहा है, पत्रकार भी घूम रहे हैं। किन से रोज़गार का सवाल किया जाए, नौकरी का सवाल किससे?
देखिए, आप अपनी सरकार है, लोगों को रोजगार देना हमारा कमिटमेंट है, लोगों को रोजगार रोजगार देंगे, उसके लिए नियमावली बन रहा है, कुछ जगह बना है, वैकेंसी कितना खाली है उसका भी हम लोग लेखा जोखा ले रहे हैं। हमारी वर्तमान सरकार किसके पास कौन जाता है पता नहीं, लेकिन हमारा प्रायोरिटी है कि हम लोगों को नियोजन करें, लोगों को जो बच्चे हैं घूम रहे हैं उसको नौकरी मिले।
आप कांग्रेस के नेता हैं, कांग्रेस के विधायक हैं, एक तरफ बीजेपी अगर इस मुद्दे को उठाती है, जो मुद्दा मैंने आपसे पहले चर्चा की, और जेएमएम, कांग्रेस का स्टैंड क्या होगा या क्या अपील करेंगे आप दोनों दल?
विधानसभा में जब बात उठेगी तो उसका जवाब विधानसभा में दिया जाएगा, आप लोग सुन लीजिएगा।
यहाँ पे जो पुराने स्पीकर रहे हैं सीपी सिंह महोदय, वो कह रहे हैं कि अगर मतलब वाकई में सभी धर्मों का रिप्रेजेंटेशन देखना चाहते हैं तो एक हनुमान जी की मंदिर के लिए सरकार पहल करे। क्या अगर ऐसा डिमांड लिखित तौर पे बीजेपी करेगी तो सरकार का स्टैंड?
सरकार का स्टैंड जब ऐसा आएगा विधानसभा में बात, उसका क्या जवाब होगा, आप लोग पत्रकारिता कर रहे हैं, मीडिया में जुड़े हुए हैं, आप लोग उस दिन जवाब सुनिएगा।
एक सर और सवाल उठ रहा है यहाँ बार बार कि ऐसा एजम्पशन भी कह सकते हैं आप कि मुद्दा कहीं और जाता, niyojan niti पे आप भी संशोधन चाहते हैं, बीजेपी भी संशोधन चाहती है, आप भी रोज़गार के मुद्दे पे सरकार को कह रहे हैं कि नहीं रोज़गार देना हमारी प्राथमिकता है, बीजेपी भी कह रही है कि भाई रोज़गार दो। इसी तरीके से कई मुद्दे आपके और बीजेपी के सिमिलरिटी में गिर रहे हैं। आरक्षण एक ऐसा मुद्दा है जिस पर सभी दल एक गिर रहे हैं, तो इन मुद्दों पर चर्चा ना हो इसलिए एक सत्ता पक्ष की ओर से जानबूझ के एक ऐसा बॉल फेंका गया जिसके खिलाड़ी सभी कोई हैं, मतलब सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों उस खेल को खेलने में माहिर है।
नहीं, मैं नहीं समझता हूँ। और जहाँ तक सवाल है कि सरकार, ये हमारी सरकार जो है पारदर्शी वाली सरकार है। जन मुद्दा आए उठकर उसका निदान हो, इसके लिए हम लोग काम करते हैं। और जिस तरह का मनगढ़ंत कोई अगर बोलता है तो मैं इस पर विश्वास नहीं करता है। निराधार है ये बात, बेबुनियाद है।
ठीक है, शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो आलमगीर साहब का साफ मानना है कि ऐसा कोई नहीं है कि सरकार ने एक जाति धर्म के लिए विशेष आग्रह किया है। किन किन लोगों ने एप्लीकेशन दिया था, स्पीकर से क्या क्या डिमांड किया गया था, उनको भी बताना चाहिए और ये भी पता करेंगे तब तो किसका रिजेक्ट हुआ और किसका एक्सेप्ट हुआ उस पर बात हो सकती है कि हाँ अगर वैसा हुआ तब तुष्टिकरण है, नहीं तो जी ये पुरानी परंपरा है जिसका निर्वहन वर्तमान सरकार भी कर रही है। पुरानी परंपरा को लेकर इतना शोर मचाने की ज़रूरत नहीं है। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.